उत्तरप्रदेश के जनपत बहरायचे कस्बा नवाब गंज में जूनियर हाई स्कूल के प्रांगड में आयूजुट डे नाइट बालीबाल प्रतियोगिता का फाइनल मैच गोंडा की निंदूरा टीम ने सीतापुर की तमबाव टीम को सीधे दो सीटों से हराकर चीत लिया मालुम हो कि कस्बा नवाब गंज के जूनियर हाई स्कूल के प्रांगड में नदीम बालीबाल कलब के तत्वधान में सनिवार को डे नाइट बालीबाल प्रतियोगिता का आयूजन किया गया वहीं प्रतियोगिता का उद्धाटन फीता काटकर खंड सिच्छा अधिकारी नवाबगन संतोस कुमार सुकला ने किया इस डे नाइट बालीबाल प्रतियोगिता में गोंडा 12 बंकी लखेमपूर बहराईच आधी स्थानों की 16 टीमों ने प्रतिभाग किया इस प्रतियोगिता का पहला सेमी पाइनल मैट मनघडियां लखेमपूर वा गोंडा की निंदूरा टीम के बीच खेला गया वहीं निंदूरा ने सीदे दो सीटों में मनघडियां लखेमपूर को पाइनल में प्रवेस किया वहीं दूसरा सेमी फाइनल में तंबॉर सीतापूर वा कारीकोट पलिया लखीमपूर के बीच खेला गया जिसमें सीधे दो सीटों में तंबॉर सीतापूर ने कारीकोट पलिया लखीमपूर को पराजित कर फाइनल में प्रवेस किया वहीं फाइनल मुकाबला बेश टाफ थरी के आधार पर खेला गया जिसमें निंदूरा गोंडा ने तमबॉर सीतापूर को 15-13 वा 15-11 से सीधे दो सीटों में पराजित कर फाइनल मुकाबला जीत लिया वहीं विजेता टीम के कप्तान आरिफ खान को समापन समारो के दोरान ग्राम प्रधान प्रतिनेदी नवाब बन वा भाजपा जिला कारिसमित के सदस बेचेलाल जैसवाल वा ग्राम गोविंदापूर पंडित के ग्राम प्रतिनेदी सहाबुद्दिन खान की तरफ से विजेत से कोई मतलब नहीं है जो अच्छा खेला वही जीतेगा उन्होंने छेत्र में खेल को बढ़ावा देने की बात कही वही ग्राम प्रतिभावान प्रतिभावान खेलारी पर देश वह देश की टीमों में खेले उन्होंने खेल की खेलारियों का मनोबल बढ़ाने के लिए उनका हर समव मदद करने की बात कही इस दोरान प्रतियोगिता के आईज़र नदीम कलब के इसरार एहमत खान अकील एहमत सिद्ध की संजे गुपता नदीम एहमत आदिलोक मौजूद रहे नवावगण के जूनियर हाई स्कूल में जिला अस्तरिय वाली वाल प्रतियोगिता का आईज़र किया गया जित में हमारे गराम परधान नवावगण बेचलाज जैसवाल वा गराम परधान गोगिल्दा पुरपंडि साबुद दिन का खापी पहयोग और योगदार राई सं इस प्रतियोगिता में हम उन्हें कुछ खेल के बारे में जानना चाहीं है जीवताइए ये परत्युकता मेंत्र आप खिलालीों के रवारे में है या तहने चाहिए आज का ये कारकरम सांसत के प्रत्यूब्धा के रूप में मोड़े उत्तर प्रदेश में समीं बलाकसत की म जीत हार का मतलब कुछ नहीं ये खेल भावना से खेल हुआ है और जो भी लोग खेले हैं आज का दिन जिनका अच्छाथा ओ टीम गीती है कल दूसरी टीम जीतेगी और खेल को हमेशा खेल भावना से खेलना थीए यही हम लोगों का सभी लोगों का उप्देश होता है हम जो गराम परभान साबू दिन खान से भी जो खेल को काफी पढ़ावा दे रहे हैं जाए किर्केटों चायवाल लिवाल हो छेत्र में काफी सहोग करें हम उनसे संबन में जाना चाहते हैं इसा कि आपको स्री बेचलाल जी ने बताया वही भावना मेरी भी है मैं यह चाहता हूं कि हमारे छेत्र से अच्छे खेडाली निकले जो अंतर राष्टे में जाएं हम चाहते हैं कि हमारे छेत्र से जब लोग आगे बढ़ेंगे तभी हमारे छेत्र का विकास होगा और अखंड भारत न्यूज के लिए जमील एहमत की रिपोर्ट पहराईज